दोस्तों आज हम लोग बनाएंगे गेहूं के आटे से डोड़ा पैन के तो चलिए बनाते हैं यह चन्नी ले लिया है मैंने चन्नी में आठ चम्मच गेहूं का आटा यह नौश्टी की पैन है जिसे मैंने लोग फ्लेम पे गरम कर लिए असको थोड़ा ओईल लगाना है फिर इसे पोच लेना है फिर पैन पे हम केक का बैटर ला लेंगे और फिर इसे किसी बरतन की मदा से ढख देंगे और घड़ी देख के आपको दो मिनेट पकाना है लो फ्लेम पे फिर हटा देना है फिर पलट के आपको 30 सेकेंड पकाना है यह 10 रुपे वाले दो डेड़ी मिल्क है इन्हें हम मेल्ट कर लेंगे पहले यह देखें मेल्ट हो चुका है अब यह मैंने चार पैनकेक बनाए थे अब हम दो ले लेंगे पलट के इसके उपर हम डेड़ी मिल्क लगाएंगे अच्छी तरह से और एक पैनकेक इसके उपर कि अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे फिर हम इसे पीच में से कट कर लेंगे तैयार है हमारा डोरा पैनकेक आप इसे इंजॉय कर सकते हैं